हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Aman Tiwari और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या अगर आप गवर्नमेंट से mbbs नहीं निकाल पाते हैं तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है। एक बात मैं और कहना चाहूँगा यार कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियो देख लेते हो। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझे मोटिवेशन कहाँ से मिलेगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे वीडियो आपके तक पहुँचते रहे और मुझे भी मोटिवेशन मिले आगे वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहला ऑप्शन आता है कि अगर आपकी फैमिली अफोर्ड कर सकती है तो आप प्राइवेट से भी mbbs कर सकते हैं, ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। या फिर आप अब्रॉड जाके mbbs कर सकते हैं, क्योंकि आजकल जो mbbs करने के बाद है नेक्स्ट का पेपर देना पड़ता है और वो सब के लिए एक बराबर होता है। तो आपको कहीं से भी आप mbbs कर सकते हैं अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो। दूसरी अगर बात करें तो आपके पास bds एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। मगर एक बात कहें तो आज के टाइम में इसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसमें भी आपके नाम के आगे डॉक्टर लगेगा तो आप एक डॉक्टर ही बनेंगे। वैसे इसमें आजकल कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है, तो मेरी माने तो ना ही करे तो अच्छा है। अगला ऑप्शन अगर कहें तो वो है bams, तो bams आयुर्वेद है। तो आयुर्वेद आज के टाइम में मेरे ख्याल से बहुत परफेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि यार देखो गवर्नमेंट भी इसको प्रमोट कर रही है, काफ़ी सारी कंपनियां आयुर्वेद को प्रमोट कर रही है, क्योंकि यार इसके एक तो सबसे पहला फ़ायदा है कि इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो अगर साइड इफ़ेक्ट नहीं है तो ये एक बहुत फ़ायदेमंद है। थोड़ा सा स्लो प्रोसेस है इसका, मगर काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ है। और अब्रॉड में भी लोग आजकल, अ, काफ़ी इस चीज़ की तरफ खींचे आ रहे हैं, तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो इसी में bams के अलावा bhms भी आता है, मतलब कि होम्योपैथी। मगर इन दोनों में कंपेयर करें तो bams ही ज़्यादा परफेक्ट चीज़ है, तो आपको यही करनी चाहिए। होम्योपैथिक भी कर सकते हैं, इसमें भी रूट लेवल से ट्रीटमेंट होता है, तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप जिस भी कॉलेज से करते हैं, अगर वो कॉलेज अच्छा है तो आपके लिए एक प्लस पॉइंट हो जाता है और आगे आपका फ्यूचर और परफेक्ट हो जाता है। आगे अगर बात करें हम लोग तो आगे ऑप्शन आता है कि आप बीएससी कर सकते हैं। बीएससी में भी काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि बीएससी नर्सिंग कर सकते हैं। नर्सिंग में भी जो है ये एक बहुत परफेक्ट जॉब है, क्योंकि आप नर्सिंग करने के बाद काफ़ी डॉक्टर के साथ रहकर उनका हेल्प कर सकते हैं और इसमें भी मोटा पैसा कमा सकते हैं, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। बीएससी में ही बायोटेक्नोलॉजी होता है, तो बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च के मामले में काफ़ी तगड़ा फील्ड है और इंडिया में तो थोड़ा सा कम स्कोप है, मगर अगर आप फॉरेन में जाएं तो फिर वहाँ पे आप एक, अ, अच्छी खासी मनी बना सकते हैं। तो बायोटेक्नोलॉजी, इसमें न्यूट्रिशन एंड डाइटिशियन की भी एक ऑप्शन आता है बीएससी में। आजकल आपको मालूम ही है कि लोग अपने हेल्थ को लेकर कितना अवेयर हो रहे हैं, तो हर लोग किसी न किसी और किसी न किसी ऐसे डॉक्टर के पास जाते ही हैं जो कि डाइटिशियन हो, और ख़ासकर मेट्रो सिटीज़ में तो लोग इस चीज़ का ध्यान रखते ही हैं। फिर से फॉरेंसिक भी एक बीएससी में डिपार्टमेंट है, जो कि आपको मालूम है, आपने जेनेटिक्स में पढ़ा होगा कि फैमिली पैटर्निटी टेस्ट भी उससे होता है, और कोई अगर मर्डर क्राइम ऐसा हो जाए तो उस चीज़ में भी मदद मिलता है। और भी काफ़ी कुछ है, ये तो आपने जेनेटिक्स में पढ़ा होगा, इसके अलावा भी काफ़ी कुछ फॉरेंसिक्स में है। और आगे बात करें तो एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है bpt, bachelor of physiotherapy. BPT करने के बाद आपको एमपीटी कर सकते हैं, मास्टरेट उसमें। ये एक बहुत अच्छा फील्ड है। जो बोन्स के डॉक्टर होते हैं वो तो सिर्फ बोन्स को प्रॉपर ओरिएंट करते हैं अगर आपका फ्रैक्चर हो जाता है सब कुछ, मगर उसके बाद आपको फिजियोथेरेपिस्ट की ही मदद लेनी पड़ती है, क्योंकि वही आपको चलने में मदद करते हैं। काफ़ी कुछ ऐसा जो कि आपको हेल्प करते हैं आगे हर चीज़ में, उस बोन को प्रॉपर यूज़ करने में। तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है और इसमें कमाई भी काफ़ी अच्छी, वो कितने डॉक्टर्स से भी ज़्यादा कमा सक कमा लेते हैं, क्योंकि यार देखो चालीस मिनट पैंतालीस मिनट का लगभग वो लोग चार सौ पाँच सौ चार्ज करते हैं, और अगर दिन में वो लोग पंद्रह बीस पच्चीस भी अगर ऐसे पेशेंट देख लेते हैं तो फिर जोड़ ही सकते हो, आपको सिर्फ पैसा ही पैसा है उसके बाद तो। तो ये एक ऑप्शन हो गया bpt का, उसके बाद एमपीटी कर लें। उसके बाद आगे बात करें तो आईसीआर के थ्रू आप agriculture में भी जा सकते हैं। आपको मालूम ही है हमारी पॉपुलेशन कैसे बढ़ रही है, तो बढ़ते हुए पॉपुलेशन के लिए फूड भी एक बहुत बड़ा डिमांड है, तो agriculture फील्ड एक इसके लिए परफेक्ट है, तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। फिर एक बात करते हैं बीवीएससी, मतलब कि बैचलर ऑफ vetnery साइंस। तो यार देखो, अगर आप एनिमल लवर हो तो आपके लिए एक बहुत अच्छा फील्ड है। वैसे अगर बात करें तो गवर्नमेंट अभी लगभग जगह हॉस्पिटल बना रही है या फिर लगभग जगह हॉस्पिटल है एनिमल से। और अगर आप मेट्रो सिटीज़ की बात करें तो लोग जैसे अपने बच्चों को मानते हैं वैसे ही अपने जानवरों को मानते हैं, पेट को मानते हैं। किसी डॉग रख रखा है, किसी ने कैट रख रखा है, तो ये एक अच्छा स्कोप है आपके लिए। और मालूम है लोग अपने अगर किसी से प्रेम करते हैं, किसी को लव करते हैं, तो वो उसके लिए कितने भी पैसे खर्चे करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो vetnery मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छा स्कोप है और इसमें गवर्नमेंट जॉब भी लगता है, तो इससे आप अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। बी फार्मा भी एक काफ़ी अच्छा फील्ड है। अगर आप बी फार्मा कर लेते हैं, एम फार्मा कर लेते हैं, तो आप किसी भी बड़े मेडिसिन इंडस्ट्री में एक अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं, वहाँ के वर्कर बन सकते हैं एक अच्छे लेवल के। और अगर आपने कोई अपनी मेडिसिन को डिस्कवर कर लिया तो फिर तो आप फिर पैसा ही पैसा है आपके पास। तो ये भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके लिए कि आप बी फार्मा कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शन थे आपके पास कि आपको क्या-क्या करना चाहिए। और एक काम आपको और करना चाहिए जो कि है चैनल को सब्सक्राइब, तो नीचे सब्सक्राइब बटन को दबाएं।